गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं निधि शर्मा आपकी हिंदी की अध्यापिका हूँ। बच्चों, आज हम व्याकरण में क्रिया पढ़ेंगे। इस पाठ में बच्चे दो पार्ट्स हैं, एक हमने पढ़ना है क्रिया और दूसरा पढ़ना है काल। सबसे पहले हम जानकारी लेंगे क्रिया क्या होती है। क्रिया क्रिया को इंग्लिश में हम क्या बोलते हैं? वर्ब। क्रिया होता है जिससे हमें किसी काम के होने का पता चलता है कि काम हो रहा है या काम हो चुका है या काम होगा। तो आइए पहले इसकी परिभाषा को पढ़ते हैं। जिस शब्द से किसी काम के करने या होने का बोध हो उसे क्रिया कहती हैं। क्रिया की बच्चे दो विशेषताएं होती हैं, जिससे किसी कार्य का करना पाया जाए और जिससे किसी कार्य का होना पाया जाए। ये दोनों ही क्रिया की क्या होती हैं? विशेषताएं। धातु क्या होता है? क्रिया के मूल रूप को बच्चे हम धातु कहते हैं। जैसे धातु के साथ ना जोड़ने पर ही क्रिया का सामान्य रूप बनता है। जैसे लिख प्लस ना, यहाँ पर लिख क्या है? धातु रूप, ना उसके साथ जोड़ने पर बन गया लिखना। लिखना क्या बन गई? क्रिया। पढ़ प्लस ना, पढ़ना। आगे बच्चे हम पढ़ेंगे क्रिया के भेद। क्रिया के कर्म के आधार पर दो भेद होती हैं, अकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया। सबसे पहले हम पढ़ेंगे अकर्मक क्रिया। वे क्रियाएं जिनके साथ कर्म ना लगे तथा क्रिया का फल केवल कर्ता पर ही पड़े, कर्ता जो काम कर रहा है कर्ता पर पड़े, उन्हें अकर्मक क्रिया कहती हैं। जैसे यश और सोहन दौड़ रहे हैं, बच्ची सो रही है। इन दोनों ही वाक्यों में यश और सोहन तथा बच्ची ये क्या है? कर्ता। और क्रिया किस कौन कर रहा है? कर्ता कर रहा है, तो इसका प्रभाव कर्ता पर पड़ा हुआ है, इसलिए ये अकर्मक क्रिया है। दूसरा है सकर्मक क्रिया। ये क्रियाएं जिनके साथ कर्म लगे तथा क्रिया का फल भी कर्म पर ही पड़े, कर्म मीन्स होता है काम, काम पर पड़े, उन्हें सकर्मक क्रिया कहती हैं। जैसे पिताजी फल लाए हैं, लाए हैं हो गई क्रिया, लेकिन क्या लाए हैं पिताजी? फल। तो काम किस पर हो रहा है यहाँ पर? फल पर। फल क्या है आपका? कर्म। तो यहाँ क्रिया का प्रभाव किस पर पड़ा? फल यानी कि कर्म पर। दूसरा वाक्य, माँ ने पत्र लिखा। लिखा क्या है? क्रिया। माँ ने लिखा, लिखा हो गई क्रिया, लेकिन क्या लिखा? पत्र। पत्र क्या है? कर्म। तो क्रिया का प्रभाव बच्चों किस पर पड़ रहा है यहाँ पर? कर्म पर, इसलिए ये क्या है? सकर्मक क्रिया।
आई बच्चों, ये आपकी एक छोटी सी कार्यपत्रिका है जिसको आपने खुद सॉल्व करना है और, और उत्तर पुस्तिका पर भी लिखना है। निम्नलिखित वाक्यों में से क्रियापद छांट कर क्रिया का भेद लिखिए। आपने पहले लिखना है कि क्रिया इसमें से क्या है और फिर उसका भेद भी बताना है कि ये अकर्मक क्रिया है या सकर्मक क्रिया। अब हम बच्चों दूसरा भाग शुरू करेंगे इस पाठ का, जिसका नाम है काल। काल का अर्थ होता है बच्चे समय, इंग्लिश में इसको बोलते हैं टेंस। आइए काल की परिभाषा पढ़ते हैं। क्रिया के जिस रूप से उसके करने या होने के समय का बोध हो उसे काल कहते हैं। जैसे अब्दुल कलाम मिसाइल मैन के नाम से प्रसिद्ध थे। थे ये बीते हुए समय के बारे में बता रहा है। वह तबला बजा रहा है, रहा है यानी कि अभी भी काम चल रहा है। परीक्षा मार्च में होगी। परीक्षा कब होगी? मार्च में, यानी कि आने वाले समय में होगी। तो जो शब्द हमें क्रिया के करने या होने के समय का बोध बताएं उसे काल कहते हैं। काल के भी बच्चों तीन भेद होती हैं, भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्यत काल। सबसे पहले हम पढ़ेंगे भूतकाल काल। क्रिया के जिस रूप से कार्य के समाप्त हो जाने का पता चले उसे भूतकाल कहते हैं। जैसे पशु चारगाह में चर रहे थे, युवकों ने गीत गाए थे। इन दोनों ही वाक्यों में बच्चे काम हो चुका है, इसलिए ये क्या है? भूतकाल। भूतकाल के भी बच्चे छह भेद होती हैं, सामान्य भूतकाल, आसन्न भूतकाल, पूर्ण भूतकाल, अपूर्ण भूतकाल, संदिग्ध भूतकाल और हेतु हेतुमत भूतकाल। दूसरा हमारे पास है बच्चे वर्तमान काल। क्रिया के जिस रूप से उसके वर्तमान समय में होने का बोध हो उसे वर्तमान काल कहते हैं। वर्तमान काल मीन्स प्रेजेंट, जो समय अभी चल रहा है, जब हमें पता चले काम अभी चल रहा है या अभी हो रहा है, उसे हम वर्तमान काल कहते हैं। जैसे गाड़ी आ रही है तो अभी गाड़ी सामने से आ रही है, अभी काम हो रहा है। माली घास काटता है, अभी काम प्रेजेंट में हो रहा है। वर्तमान काल में भी बच्चे तीन भेद माने गए हैं, सामान्य वर्तमान काल, अपूर्ण वर्तमान काल और संदिग्ध वर्तमान काल। तीसरा है बच्चे भविष्यत काल। क्रिया के जिस रूप से उसके भविष्य में संपन्न होने का बोध हो कि आने वाले समय में काम समाप्त होगा, उसे भविष्यत काल कहती हैं। जैसे महिलाएं कुएं से पानी भरेंगी, पिताजी कल अमेरिका से आएंगे। इन दोनों ही वाक्यों में अभी काम पूरा नहीं हुआ है, ये आने वाले समय में काम पूरा होगा, इसलिए इसे भविष्यत काल कहा जाता है। भविष्यत काल के भी दो भेद होती हैं, सामान्य भविष्यत काल और संभाव्य भविष्यत काल।
बच्चे, ये एक छोटी सी कार्यपत्रिका है, इसको भी आपने उत्तर पुस्तिका में करना है। निम्नलिखित वाक्यों में आपने केवल काल बतानी है कि ये भूतकाल है, भविष्यकाल है या वर्तमान काल है। इसको आपने अपनी उत्तर पुस्तिका में साफ और सुंदर लिखाई में करना है बच्चों। धन्यवाद बच्चों।